अब यह तक हम लोगोंने प्रवर्मस ट्वल्मेंट पढ़ लिया है जैसा मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को इसमें कोई डाउट भी नहीं है कि कि आज रहा है रेयतवारी सिस्टम है हमने देखा तो पर्वन सेटलमेंट था परवनेंट सेटलमेंट कि यह बेंगओल में चलु था जब में बेंगओल कहूं उ खें गार समझेगा बेंगॉल विहार और उसलीश साथ तरीक है यानिक यह एक यह और है यह हिस्न हिस्सा यहां पर चला था अब भारत का जो झाण सदन हिस्सा है यहां भी फिलोग किसान है यहां इनके पास जमीन है यहां से भी टैक्स लेना है और हम देख रहेंड है यहां और इधर बॉम्बे वाला बैठा हुआ है यहां भी बहुत बड़े एरिया पर इस इंडिया कंपनी का साशन चल रहा है और इनको यहां भी कुछ न कुछ करना था कि जिससे हमारा जो रेवन्यू का जो टैक्स है वो फिक्स हो जाए उसका फ्री फ्लो बना रहे इधर से भी होए पैसा प्राप्ट है क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ बेंगॉल ही बड़ा फर्टाइल एरिया है इधर भी हम देखें वरा नहीं प्राप्स क्षा ट sketches कर्ण के बादि हम सांट एंडार के और इंडिया को शाय है कि नोब्या पहले इसके बस जमीन कमें और यहां पर जो किसान था जिसको हम क्या कह रहे हैं यहां की किसान को कह रहे हैं रहीत साउथ इंड्या में जो किसान थे उनको कहा जाता है रहीत तो यहां पर जो किसान था उसके पास जमीन का तुकड़ा कम था यानि जमीन का छेतफल इसके पास कम था लेकिन यहां भी फर्टाइल थी तो यह किया गय यहां पर जमीन ज्यादा नहीं थी यहां पर जमीन लिम्टेट थी और ऐसा ने कि सारी जमीन पर टाइल यहां पर गंगा यमना ब्रंपुत नरियां है बहुत बड़ा फटाइल प्रेंड लेकिन यहां यहां पर बहुत बड़ा एरिया था यहां पर मिट्टी जैसे थी और यहां का जो क्लाइमेट था वह भी लगबग एक जैसे था तो यहां पर सफल रहा सक्सेस्फुल रहा या इन्हों कर सकते लेकिन यहां पर रेस्ट्रिक्शन यह थी कि यहां का क्लाइमेट एक जैसा नहीं आप साउंड इंडिया जाओगे तो सौ किलोमेटर मालीजी आप कहीं खड़े तो हो सकता है वहां बहुत दूप पड़ रही हो और सौ किलोमेटर चलने पर बहुत ते वारिश मिल ज बहुत जबना की यहां बहुत जंगल है यहां की ट्रेम जो यहां की जमीन है वह उबढखा बढ़ है यहां की जमीन सम्तल नहीं ती तब यह और इस शेवाजी ने रिव वारफएर में महारत हासिल थी उन्होंने वहीं टी में एक अट्यों औरंग जीब जो की समतल जमीन में लड़ने वाला आदमी था जब वो नीचे पहुचा तक करन ने पहुचा तो परशान हो गया plays तो नहीं यहांपे समफ जमीन है नहीं का क्लाइमट एक जैसा है नहीं यहां की मिट्टी एक जैसे है ना यहां पे बहुत बड़े प्लेन एरिया है और ना ही यहां पे जो किसान है उसके पाद बहुत बड़ा जमीन का तुकड़ा है इसलिए यहां पे परवरेंट सेटेल्मेंट नहीं शुरू हुआ तो अगर सवाल आता है कि क्यों साउथ इंडि लिए इसको कहा जा रहा है रायतवादी सिस्टम क्लियर है जी सर बहुत सी बात हो सकती मैंने नहीं लिखी है क्योंकि मगर सब कुछ लिखें हो तो मेरी पीडियाफ नहीं होगी यह किताब बन जाएग यह जो बड़ी बोरिंग होगी है तो जैसे मैंने यह नहीं यहां पर लिखा क्यों हमने रहियतवारी को सावस इंडिया में यूज किया तो इसका बैले दीस आपको इसलिए और पता दिया और एक चीज मैंने और किये जो मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ यह जो रिकॉर्डिंग आप हो रही है अभी तो तो अभी हमने यह देखा कि क्यों तो खञे चलेगा करें तो इसका यह है अगर इसका रिजन लिखो तो पहला तो लिख दूँगा अन एक्वल क्लाइमेट यानि असमान जलवाई हो फिर दूसरा हो जाएगा अन एक्वल टेरेन यानि असमान भूमी तीसरा हो जाएगा इसमॉल एरिया ओफ लैंड जमीन यहां पर कम है चौथा क्या है लेस एरेबल लैंड यानि यहां पर जो भूमी है उसमें बहुत कम भूमी है जिसमें हम खेती कर सकते सकते हैं यहां पहाड है यहां पर एम पर घाणियां है तो यहां-पर समतल-जमीन नहीं है कि यहांता हो जिए निरिया यानि समतल भूमी का ओव जो कि हम् shelf날 मंगाल वाली लेके में यामनज पाम में अबना ओजा कह रहे सर साउस में जमिंदार भी नहीं थी इसलिए भी परमेंट नहीं ऐसा जमिंदार नहीं थी पैदा कर देते जमिंदार तो हर जगे थे भई क्या मद्रास का आदमी नहीं चाहिए डेकि जीस तरह बेंगौन में उसके मांदेजे किसी पर्चेत को ठेका मिला रहा है यह तो करी में। तो आदमी हर जगे मिलते हैं हम साउथ इंडिया के बूवी देखते तो हर मूवी में क्विलन दिखता है हमें एक गुंडा दिखता है तो गुंडों की कमी नहीं थी दिक्कत यह थी कि यह सारी चीज़े साउथ इंडिया में थी इस वज़े से हम यहां पर पर्मेंट सेटल्मेंट शुरू नहीं कर पाएं अगला लिख सकते हैं हाई बायो डायवर् कर दिया भालू ने हमला कर दिया साप ने हमला कर दिया तो मुश्किल काम था यहां पर हकरम और सबसे ज्यादा कि यहां पर लिख सकते हैं हाइए अब सांथ इंडिया में देखिए बाळ आती है सांथ इंडिया में भुकम पाजाते हैं कि आप एक चीज और या पर आखरी कि हाइब्रिड कल्चर हाइब्रिड कल्चर आफ वेरियस ट्राइब्स इस साउथ इंडिया में आपको विभीन प्रकार की जनजातियाल मिलेंगी उनकी भाशा अलग हे उनका पहनावा अलग है चले आते हैं वहां का डान से लगा है वहां पे जो गेंस होते हो तक अलग हैं जथ हम और क्लिए शु error जाहिए लेंगे आपको हैंदॉर में और एकार वंजी बोल लेंगे कि इतना ज्यादा दिक्कत थी तो अंगरेजय ने भी सोचा है कि अगर हम कोई एक जमिंदार को बोल देंगे भाई तेरे पास यह पाचास घाओंगे-ठमील बोल ले हूं दस गाओं चाण। तो वह उसका दिमाग दोर घूम जागे रमिंदार का क्यों कि मैं जाओं तो किसे कैसे बात करो भाशा अलग बोली अलग तुनकी कल्चर अलग हो सकता है इस कोई जाता है तो उसको उससे पैसा नहीं कुछ भी मतलब इतना ज्यादा हाइब्रेट कल्चर है कि इसलिए बहुत ज्यादा है इसलिए अंग्रेजियों ने सोचा यार तो मेंदारी सिस्टम नहीं हो सकता और यह जो ट्राइब्स है यह बड़ी जिसे कहते ना मरने मिटने को तयार रहें यहां की ट्राइब्स आज तो पिटाई होई है मार्टन वर्वा ने इनकी पिटाई की है उसके बाद हम देखें आर कोट वाला इधर एरिया मिल रहा है आपको हैदरबाद कर दोस्तों गया लेकिन हम इन सब को एक नहीं अंग्रेजियों इतनी छम्ता नहीं थी कि मैसूर और हैदरबाद को मिक्स कर दे क् यहां पर यहां पर जमिंदारी तो हम पूसेड़ नहीं सकते यहां पर हम अपने काइदा कानून कर भी नहीं सकते क्योंकि एक टेपो सुल्तान अभी मराय कोई और पैदा हो गया तो तो अभी तक आप लोग के सौन में कि क्यों साउथ इंडिया में परमेंट सेटल्मेंट नहीं शुरू किया गया क्लियर होगी बात कि क्या सब्सक्राइब क्या बताया अपको टेरेन कि मतलब यहां के जो भूमी है वह एक जैसी नहीं है कि यह साइन होता है जो उपर लिखा रहता है अगर उसके नीचे ऐसा साइन इसका मतलब उपर वाली बात नीचे लिखनी है कि क्लियर हुए बात कि यह सब्सक्राइब रहियत वारी सिस्टम यहां पर शुरू करना हुआ कि मतलब यहां पर सीधे किसान से बात हो रही है यानि इस इंडिया कमपनी सीधे किससे बात करती है रहा इसमें इतनी खेती होती है इसके हम सब्सक्राइब हो गया और इसको सबसे पहले शुरू किया था उस समय का मद्रास का गवर्नर को नाम लेंगे फॉमास म लेंद है मत्रास का गवर्नर का अन्य को मत्लब भूम अलग अलग है जैसे माले यहtechnist मैंने बनाऊ आओ इधर से चलते हैं कि यह महरा heißt माहराश में हम गएं तो कहीं हमें इसमotal जमीन मिली फिर हमें पहाडी मिल गई फिर समतल जमीन मिली फिर हमें घाटी मिल गई फिर कहीं बहुत बढ़े जंगल मिल गए इसे कहते अनेक्वल टेरेन वहीं अगर इधर बेंगॉल की बात करूं अगर मैं यूपी से जा रहा हूं यूपी से निकला फिर बिहार निकला फि मिलेगी तो एक दो मिलेंगे लेकिन यहां पर हो सकते हर 20 किलोमेटर में एक बड़ा सा पहाड आ जाए फिर घाटी आ जाए ठीक है इसे कहते एक जैसी भूमी ना होना अगर प्लेन है तो प्लेन है पहाड है तो पहाड है जैसे भाई हम मिमाले के आतरा में पता है यहां जा रहे आप करनाटका जा रहे आप किरला जा तो कहीं आपको पहाड मिलेगा कहीं आपको समतल मिलेगा कहीं आपको गहराई मिलेगी कहीं आपको घाटियां मिलेंगी कहीं आपको पास मिलेंगे यह सब चीज़ है इसे कहते हैं अनेक्वल टेर्ट हां लिख सकते हो लैंड लेंड का अच्छा शब्द है टेरेन तोड़ा है वी वर्ड हो गया लेंगलेश वालों को लेंड के जगे लिखना चाहिए जो चाहिए वो लिखो जो समझ में आए वो लिखो माक्स मिलता है अगर आपको बास नॉलेज है तो आपको माक्स मिलेगा तो इसको शुरू किया आपके सीधे डील कर रही है रहीत यानि किसान से और इस्थाई बंदोबस पर्वेंट सेटलमेंट पर इस्ट इंडिय कंपनी किसानों से डाइक डील नहीं कर रही बीच मिडल मैंने इसको कहा गया जमिनदार यह है बेसिक डिफ्रेंस और इसको पहली बार शुरू किया था आऊ अरे रहियत वारी में जो रहीयत सब्देव वो सिर्किसान है और इसके नाम से ही क्लिर हो रहा है कि सिधे किसानों से बात की जा रही है जब मदरास में शुरू हुआ अब अब शुरू कैसे हुआ होगा बहुत इस इंड़ कंपनी के ऑफिसल गए होंगे किसान किसान के खेत में गए होंगे और वहां पे लोने सर्वे किया होगा बहुत बताओ उस रिसाफ से त्या कर लिया को भाई तुम्हें इतना टैक्स देना है तो शुरू में यह मदरास में मैं बॉंबे बोल्ला वह जा रहा सै नहीं Is जब यहां पर लिखा गया सिर्फांपै इसका मतलारी ब्लाए शखरγता वहां भी शुरू हुआ हैं और वह जन्य कनतलो हरा अlast कि बशाए हो नहीं। चलना के यहाँ इसका जवाब मैंने पंच मैंट पहले मताया आप मुझा चाहिए जंगल है और घाट पर्वत और आगे बोलू है ड्राइब बहुत सरी बहुत बढ़ी है यही यही मचा रहा है आप लोग समझ में आ रहा है पहले सीस्तु जैसे आसाम में तो वहां पर जंगल है वहां पर अलग अलग ट्राइब से आज जब उन ट्राइब की और से इती दिखते कि नागा वाले मिजो से बात नहीं करते पहले मेति कुमार निक जोड़े तो तीन सब साल पहले तो और दिक्तर थी तो यहां ट्राइबल एरिया था यहां पर अवन टेरें था यहां पर जमीन के बहुत कम थे यहां पियस लगू नहीं कर सकते भाले यह एरिया बेंगॉल प्रेसिटेंसी के अंडर आ रहा था एक ल सब्सक्राइब नहीं मिलेगा करिए रहयत वारी सिस्टम से मिले हमें टैक्स चाहिए इसलिए इस एलाके में रहते वारी शुरू किया गया कुर्ग का एडिया कुर्ग आज अपनी कॉफी के लिए जाना जाता है आज ठीक है तो कुर्ग में भी दिक्तर थी कि मांटेनियस साथ इंडिया के रिजदा कुर्ग और यहां भी ट्राइबल रहती थी तो इन्होंने सुचा कि हम क्या शुरू कर दे रहते वारी सुरू कर दे प्रयत वारी सिस्टम तो कंफ्यूज नहीं होना कि वह यहां तो बेंगॉल प्रेश्टेंसी में था और हमने सुना था कि यहां पर क्लाइमेट जलवाई होए जैसी हो कि इसकी पहली शर्त यह थी कि हम दस साल का आवरेश निकाल के अगले दस साल के लिए फिक्स कर देंगे यहां हम ऐसा नहीं कर सकते कि इस साल अच्छी बारिश होगी आज 2021 में हम अपने प्रेडिक्शन नहीं सही कर पाते तो जाएगी इसलिए यहां पर वह दस साल वाला सिस्टम थो फीजिबल ही नहीं होता ठीक है तो रहेत वारी मोटे तोर पे मदरास वाले रिजन में तो चालू हुआ है इसके लावा बंबे में भी चालू हुआ है आसाम के कुछ पार्ट में जब मैं आसाम बोलना हूं तो पू पूलिश और डाव लेंड हो गया मिजोरा्म हो गया यह सब आसाम में तो में खाळाया हो घृध कुछ उसमें भी लिखा है कुछ पार्ट साव पार्ट साव्तासाम कि एक यह सक्रीन में जो मैंने समझा है पिए यह सब कि कर आई कि अब जब इस इंडिया कंपनी सीधे किसान से बात कर रहें इसका मतलब यहां का जो कल्टिवेटर है यहां का किसान है वो बताइए भूमी का मालिक होगा कि भूमी का किरायदार होगा मालिक को टेक्स चुकाना है मालिक को टेक्स चुकाना है यह सेकंड डिफ्रेंस हो गया परवन सेटेल्मेंट में तो किसान था वहां पे लेंड का मालिक कौन है तो पीएस में ओनर आफ लेंड कौन था जमींदार लेकिन यहां पर रहयत वारी में और अफ लेंड कौन है कुंई हुआ कि सबस्केंड यहां पर हमने देखा और इस इंडिप्रेंट कंपनी ने जो सिधे किस्से किया चुक किसान है वहां पे जो खेज जोत्रह रही है तो उस से बात कि इसके मतलब यहां पर जमिन-दार वाल किसान ने अगर किसान ने जो वादा है उतना लगान नहीं दिया जो वादा है वो लगान नहीं दिया तो उसको उसकी जमीन से नहीं निकालेंगे यहां भी यह बात देखिया आप वहां गया था कि भाई यह जमिंदार से ने जो वादा किया था अगर वह वादा पूरा नहीं करेकर जमिनदार की जमिनदारी गई और वो जो किसान है उसने लगान नहीं दिया तो उसकी वहां से खेती करने का अधिकार गया कि यहां पर ऐसा है कि अगर वह पे नहीं भी कर पाता है तो भी उसकिसान को उसकी जमीन से हटाएंगे नहीं उसकिसान को उसकी जमीन से नहीं कि स्पाइश के का रिंट सर नहीं कि अधिया कि यहां वही बात तो कहीं जा रहे है कि अगर आप नहीं भी दे पाएंगे तो भी आपकी जमीन नहीं छेनेंगे वैसे तो कोई किसान पैसा नहीं देगा और सोचिया कि लाइन डिफ्रेंश लाइन देता है तो कभी गवाभी और कभी निभी इस पासा हुआ कि सर आगे और कल्टिवेशन हो सकता है क्योंकि सर्व रोहिला पद्देती जानते थे जिसके कारण वो डढ़ते थे अंग्रे जिन से यह थोड़ा करीब हो चाहिए और सोचे कि अगर इस इंडिया कंपनी बाउंड करते हैं अगर इस इंडिया कंपनी बाउंड करती इनको कि मैंने अभी बताया पांस मेट पहले कि यहां पर अन इवन टेरेन है यहां पर जंगल बहुत जाद है यहां बायो डैवर्सिटी बहुत जाद है अंग्रेज कितनी भी कितना भी उद्धी लगा ले उस समय जीपियस नहीं था अंग्रेजों को पता था चितना चुपचाप यहां से मिलना है उतना लेते चलेओ अगर इन से अड़ेंगे तो यह ट्राइबल लोग कहां से तीर आके हमारे कहां लगी कि हमें पता नहीं चलेगा और हमेशा ध्यान रखना कि यह अंग्रेज हमारे देश में करोडों की अंग्रेज में बहुत बुरे अनुभव रहे हैं ऐसा निकी सिर्फ टिपू सुल्तान की वजह से कि लोकल जो ट्राइबल लोंग थे यह भी अंग्रेज को बहुत परशान करते थे यहां पर अंग्रेज पांच तस लोग होते थे तभी कहीं निकलते थे क्योंकि इनको डर अकेला अंग्रेज निकलेगा तो रात में लोटेगा नहीं वापस कि बेंगॉल वाले इलाएद्या में क्या है दूर दूर तक सब कुछ दिखता है वहां पर अपना वो टेलिस्कोब लगा के देख सकते हैं भई वहां से ट्राइबल आ रहे हैं तो बोला मारो यहां तो इन अग्रेज हमेंशा दबके रहे हैं वह पंजाब में फैल गए कि नहीं वह अवद में फैल गए हम तो तुम्हें खराब करेंगे वह पर्शान करें लेकिन वह साउथ इंडिया में नहीं गए हैं मतलब इतने ज्यादा क्योंकि उनको पता था कि भाया हम हमारी अगर नेवी पी हम लगा देंगे तो हमारी नेवी का जहाद अंदर तो यह खुसेगा जंगलों के इस साउथ इंडिया के जंगल इतने खतरनाक है तब ही तो विरपन 25-30 साल वहां पर रहा विरपन जानते होंगे ठीक है और साउथ इंडिया में जतना ट्राफिकिंग होता है इतनी दिक कार इंसे इतना परशान है तो 300 साल पहले क्या करते होंगे लेरी कहानी इसका एक लाइन ब्रीजाने फॉर सेक्यूर्टी थ्रेट्स वह अपनी सेक्रोटी को भी स्टैबलाइस करना चाहते तो इसलिए उन्होंने ज्यादा यहाँ पर फोर्स ने किया हाँ पूछी कौन पू पर्मानेंट सेटल्मेंट सेटल्मेंट वहां पर आपने लगान ने दिया सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब बैंगॉल वाला टेको प्लेए आपके पास एक टैंक आपके पास सब्सक्राइब कार आप रोड में अच्छी तेजी से चला पाऊगों कि पहाड़ों में तो वहां पे प्लेन एरिया है बंगॉल वाले एरिया में वहां पे तो वह लाखों की फोच को हरा देते पानीपत की युद्व में वह कुछ भी कर सकते हैं जहां प्लेन है वहां पे अं यह वाज है वह तो हारेंगे वह परशान हों गई लेर वी बात यह सर और यहां पर किसानों से इतनी ज्यादा वस्वली नहीं हो पाती हो गी न अव्यस्वाट है वह पर किसान से आपने देखो पहले चीज़ तो यह देखो आप इस नीचे देखो पर मैंने से टेल्मेंट क इसे आप से देते रहना मतलब अंग्रेज भी जानते थे कि एक बार यहां पर जो सके करदों फिर चानिस साल देखना बत यहां पर जो मिला चुप चाप लेते रहे हैं तो क्लाइमेट नहीं हो सकता है पांस साल बारिश हो जाए कि बाढ़ आ जाए अब किरला में आप सब्सक्राइब कर दिया गया है समय से वह पर उसको कम ज्यादा भी करते थे ठीक है बाढ़ आ गई ठीक साल का लगान माफ अच्छा अच्छी पैदावार हुई ठीक 10 और दे देना कि बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिल्टी थी रहियत वारी में और इसका दिमाग लगाया थ इस सिस्टम में उन्होंने क्या किया था जो सूखा जमीन है मतलब जहां पर पानी के इत्षी स्टाइन जैसे मालेजे यह नदी जा रही है एक खेत नदी के बगल में है और एक खेत नदी से थोड़ा दूर और यहां पर कि लोग ने जो टैक्स लगाया था ऊके इसे किया था कि भाईया जो लोगों ने जमीन देखी मिट्टी देखी मिट्टी के साफ से तैक्या भाई इस मिट्टी की कितनी प्रोटेंशल उसे साफ से टैक्स सिस्टम शुरू किया था थोड़ा दिमाग लगा उसने देखा पिछले साल में कितने उपरज हुई उसका यहां पर इसा निकाला वह उन्होंने प्छले साल में आपने पांस साल में प्कूश कर दिया कभी जमेनिकालनेंगे से रचालेंगे यहाँ फी जमूंतों है यहहां पर जमीन नहीं है तो यह जो कलेक्शन 2019 कि निपे ७ी आसान था जहकर बहुत बड़े एरिया में तो पाण है लदिया है तो खेती हो भी नहीं थोड़े बहुत एरिया में जमीन है वहां पर गया इस इंड्ला कमपटी का उफीसर चुपचाब गया विजले लेकिन यहां पर वण टूवन हो भी गया है खिक है लेकिन ये सब इन्होंनों सोचा था कि ऐसा हो जाएगा मंटूए जाएंगे सबसे पैसा लेंगी लेकर आपने बीस से चालिस साल का टेनियर उसनmaal जाओगे किसी किसान के के पास जाओगे तने सारे रायतों के पास जाओगे तो कोई पैसा दे कोई नहीं दे और आपने यह भी कहा कि भाई हम कुछ भी हो जाएंगे तो हमारी जो इस पर बात आ जाएगी कहीं इस पर बात में इसमें और भी सुधार लाते जाएंगे लेकिन यह बात है कि यह फर्स इस्टेप पर यह से एक बच्चा है पहली बार जब चलता है तो गिर जाता है लेकिन उसका पहला कदम बहुत सब्सक्राइब करने की ओर में या उसको सिस्टमाइज करने की ओर में तो पूरा पूरा फ्लॉप हुआ था जमिंदार ने किसी और को ठेका दिया उसके किसी और को इसने किसी और को बाद में किसान से अपने इतना लूटा कि नब्वे नब्वे परसेंट अगर आपने उसकी उपश ले दी तो क्या वो तो भूखे मर जाएगा ठीक है तो रहीतवारी फिर भी पर्मन शेटल्मेंट के हिसाब से अच्छा था और रहीतवारी के लिए हमने देखा कि यह मत्रास प्रेश्टेंसी में शुरू हुआ था फामस मन्लों ने शुरू गया था अट्रास और बीश को शुरू हुआ था बंबे शहर में भी इसको लागू सिस्टम यह महालवारी तो अगर हम इन सब का नाम ही समझ जाना तो आदी काने में क्लियर हो जाती महालवारी क्या है कि किसका महल है असल में आज हमारे लिए महल होता है कि बहुत बड़ा बगला घर्जी सब कहते महल लेकिन इसका होता है ग्रूप आफ विलेजेस गाओं के समुख क्या कहते हैं महल कहते हैं गाओं के समुख को महल कहते हैं जिसे माले जी एक गाओं है ये दो गाओं है तीन गाओं है चार गाओं पांच गाओं छे इन्होंने बोला ये च्छे गाओं को मिला कि एक यूनिट बना दी अंग्रेश एस इत्वाइश ने बोला कि भाया मैं एक गाउं नहीं जाओंगा या किसान के पास नहीं जाओंगा के छे-साथ-ड़ गाउं मुझे इस महल से टोटल मालो सो रुपई चाहिए मुझे इस महल से तोटल कितने रूपई चाहिए इसिट एक एंडेक जने आटीए इस प्रथान अब से एक तो महलवारी सिच्टम में क्या था कई गांको मिला किे मार्व बनाया गया यानि उसको ऑ Brendon बनाया गया और उस तरहरें एक विक्ति को मुख्या बनाया गया अंग्रेश ने बोला हम आपसे बात करेंगे top तो यहां पर हम क्या देख रहे हैं एक एक किसान के पास नहीं जाने वाला और मैं रामलाल जी आप आपको पास पयसा कटा करके सो रुपर कठा करके हमको दे लिए यह था महालवारी सिस्टम यह था महालवारी सिस्टम इसको लाया था हॉल्ट मेकेंजी ने और यह शुरू हुआ था अट्रा सो बाइस में यह अट्रा सो बीस में क्या शुरू हुआ था रायतवारी सेवेंटीन नैंटी थी में क्या शुरू हुआ था परवन सेटलमेंट आप लोगों को महाल का मतलब यहां पर लिखा है महाल मतलब इस टेट या गुरूप और फिलेजस गाओं के समुग और गाओं के समुग का एक व्यक्ति होगा जिसको हेडमेन कहा यह मुखिया कहा गया अंग्रेश ने इससे सिद्धे डिल किया मतलब इस गाओं में भले के लाया पर उसने इस नगमनी से बात कि यह महालवारी का बेसिक कॉंसेट के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत आट दस रड़के आपने कर लिए हर एक फ्रैट में पैसा ले आओ फिर एक उसका मुख्या रहेगा उसको देदेंगे भाई यह देखो टोटल चंदा ह अब तुम सारा खाना खर्चा देख लो एक होगा जिसके पास कटा पैसा गया अब मालेजी मातरानी का सब कुछ होगी आप लोगों ने पूछा कितना खर्चा हुआ तो सब उसी से पूछेंगे ना जो मेन आत्मियों कि दस जार रूपे इसके जेम में गया होगा वह लिख आप लोग तैय करके बता देजी आप लोग का मुख्या कौन होगा वह मुख्या अंग्रेज के पास जाके बोलता था कि मैं का मुख्या हूं यह सब लोगों ने अंगुठा लगा कर दिया है मेरे नाम पे अब मैं आप से सिद्धा बात किया करूँ रिप्रेजेंटेटिव गाउं का रिप्रेजेंटेटिव विलेज रिप्रेजेंटेटिव क्या सकते हैं हैं मुख्या क्या सकते हैं अंग्रेजियों से बात करते हैं इतना रुप्या हम को चाहिए अब यह सब गाउंवालों से पैसा कठा कर लिए यह था महाल वारी सिस्टम तो अब आप यह कर देखा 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 महालवारी में क्या था जमिंदार को मिलता था कमीशन मिलता कमीशन है अग्रेज ने यहां भी मिडल में तो बनाया बस इसको कमीशन नहीं मिलता है एक पर्मेंट से बात नहीं कर रहा था महालवारी में भी अंग्रेज किसानों से डायरेट बात नहीं कर रहा है पर यह मिडल मैं पैसा कोई नहीं दे रहा है लेकिन जब पूषा जादा करीब को ने क्योंकि देखो न यह फार्मर उसके ओपर एड मैं उसके उपर एस लिट ना कंपनी वैसे पीएस में था जमिंदार जमिंदार के नीचे टेनेंट परमंंट को पैसा मिलता था महालवारी की सब्सक्राइध को उसको सम्मां मिलना अब गया हमारी जैसे सेकरेटरी है सुसाइटी का तो Кто हुई मैं कौन सा एक एक लाव सेक्रेटरी बोलता रहते हैं अपनी कॉलर को उचा करके उसको सम्मान मिलता है तो घरो मैसूस होता है आज ते जोशी के रहे सर इन सम्में टैक्स सिर्फ उनसे लिया जाता है जिनके पास लैंड है या कुछ लोग ऐसे होंगे जिनके पास लैंड होगी ही मैं जिसने लैंड को टील किया मतलब होता है हल चिनाना वह फिर जो टीलर है वहिए टेक्स देगा जो जमीन को जोत रहा है वह भूमी सुधार जो भूमी का मालिक होगा जो भूमी में खेती कर रहा हो वो देगा लैंड लेश लेवरर नहीं इसमें कुछ देंगे पैसा तो यह है महाल वारी सिस्टम अम महाल वारी सिस्टम लागू कहां हुआ ठीक है इस आरे कहाने देख लो जो हैड मैंने नाम दिया था हैड मैं को एक और शब्द लंबर्दार लंबर्दार मतलब हैड मैं लंबर्दार ठीक है और यहीं इनके पास है कि आप सबसे पैसे कठा करिए और हमको देजिए ठीक है शुरुवात में तो अंग्रेजों ने पता ने क्या भांग खाके बैटे थे 95% टेक्स मांग लिए तो यह सो रुपर कमा रहे हैं तो 95 रुपर हमको दो बात में लोगों ने 60% कर दिया तो यह अगर आपको याद ने कोई बात नहीं अगर आपको इनिशल पता है कि भाईया क्या है अगर आप से आ गया कि बताईए यह पीएस के बारे बताईए रहेत वारी और महाल वारी त सब नहीं पताए कितना लिया गया तो क्योंकि कि यह कम जड़ा हो रहा था यह नहीं को याद मिना करो तो भी चलेगा अगर वालोंवारी को हम कह रहे है मोंखिया करें लंबर दार पेर तो बाद में इसमें सुधार किया था है महाल वारी सिस्टम में विलिआम बैंटिक ने के नाम पर उसको ध्यान रखेंगे महालवाली कर जो रीजन है वह पंजाब का एरिया था अवत का एरिया आगरा का एरिया कुछ साउरीशा का और कुछ समद्रब्रदेश का यहां पर महालवारी शुरू हुआ था जैसे अगर यह मैं भारत की बात है हमें फड़ा सा समझाता हूं आपको यह है पिएस वाला एरिया यह मोटे दौर पर आप लिख लेजिए रायत वारी यह है महालवारी यह भी महालवारी ठीक है इधर कुछ हिस्सा महालवारी का एंपी में महालवारी मोटे दौर पर आप कह सकते हैं कि जो वेस्टन इंडिया था वेस्टन इंडिया महालवारी सदन इंडिया रायत वारी और इस्टन इंडिया परमान सेटल्मेंट तो भी चल लेगे आप सकते जहां पंजाब की बात करें तो पंजाब समझ लिजिए वह पंजाब जो आज पाकिस्तान के पास चला गया वह पंजाब महरा रंजीष सिंग वाला अध्युशंग अध्याश मतलब यूपी आज का यूपी आज का अकरट पूरा अब बोलेंगे सर आगरा तो आज यूपी में आता है लिए आपको शायद पता हूँ या नहीं पता हूँ आगरा मुगल बाक्षाओं की रासानी रहा है बहुत समय तो आगरा में ताजमेल बनाएं तो आगरा आवद के अंदर कभी नहीं आता था आज हम देखे तो यूपी क अगरा आता है लिए अगरा अलग रिसा के कुछ हिस्सों में यह चालो किया गया था तो महलवारी के बारे में अगर आपको पंजाब वाला इरिया भी पंजाब आवद याद कर लोगो तो चले आखाप पंजाब और आवद के एरिया में महालवारी शुरू हुआ विलियम विल्यम बेंटिक ने इसमें कुछ सुधार किये थे विल्यम बेंटिक कहानिया बाद में देखेंगे यह आदमी का जब भी नाम आए इसके माथे में दिलिख देना सती प्रथा को इसने रोक लगवाई थी और इसमें पूरा सा योग दिये था राजा नाम मोहन रहाएं नहीं प्रथा पड़ेंगे उन्हें बहुत अच्छा काम किया विल्यम बेंटिक साब ने विल्यम बेंटिक बंगाल का आखरी गवर्नर जनरल रहेगा क्योंकि इसके ही नाम जब यह आएगा ना तब इसका पोस्ट हो जाएगा गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ठीक है तो जब यह तो बंशनीन तो आप कियो मतलब कर लेते हैं तो K disponable और जॉन्शों कि है कि घुद्धा सक्टाइगे तो आएगा थामस मन्रों का नाम महाल वारी की जब भी बात रहेगे तो आएगा अधुछ नाम याद रखेगा यह मैं इसका फॉलिंग में पूस सकता है यह याद रखेगा महाल वारी का जो एर्व अठरासो बाईस है ठीक है और क्या नाम है उसका रहेत वारी अठरासो बीस और परमस्टेल्मेंट का समय है वह सब्सक्राइब क्लियर है यह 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 महाल वारी में भी अगर आपने लगान नहीं चुक आया है तो आपको बेदखली किये जाती थी लेकिन तुरंत नहीं किया देखो सबसे ज्यादा प्रोवेल सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके और सबसे ज्यादा लिबरल से रहियत वारी में पता था चलेंगे तो यह हमको पता नहीं कहां कहां से मारेंगे कौन-कौन से तीर दोला बारूथ हमकों मारेंगी पता नहीं लेकिन सबस्यादा इस्ट्रिक्ट यानि सबस्यादा क्रूवेल यह किसमें रहे हैं पर्रमनेंट सेटल्मेंट पर रहें मतिक्षा के रिसल महारवाली सिस्टम वस इंट्टूस पत्रेग्लेशन सेवन वाट डशिट मीन अरे उसने कानून निकाला था असल में क्या था वह उसके कानून नाम से कानून तो यहां पर देश में रानी का ससरन आएगा उसके बाद से देशमें एक्ट आने लग जाएंगे यह हमने अभी तक जितनी वरावाड बाची है ना उन सब कर यहांपे फोड़ा सा सार लिखा हुआ है अब मुझे लगता नहीं मैं इसको समझाओं आपको यह आप लोग पढ़ लेना तेक्षम लिखा हुआ प्रवाइब करने आते थे ना तो भी बहुत कड़ाई करते थे वह सुनते नहीं थे तुम्हारे घर में डाका डल गया तुम्हारे खेती नहीं हुई फसल नहीं कुछ नहीं सुनते थे उनको पास पाइसा चाहिए था और काफी करॉप्शन भी हो रहा था यही सब गुस्सा अगर क्रांती में अट्राव संतानी किसान लड़ा है तो क्यों लड़ा है आपने इतना उसको परशान कर लिया है यह टैक्स सिस्टम में किसान बोला कि भाई आप मां आपको करो या मरो और सेनिक भी लड़ेगा किसान भी लड़ेगा चमिंदार लड़ेगा करांती में ठीक है जो जो हैंडी क्रॉट बनाने वाले वह वह लड़ेंगे जो झो कि आपके जो कि मृश्वीशन से वह घुक्ति आने से बहले भारत में जमीन बिक्ती नहीं हो गई विखने वाली गरीवी रखने वाली वस्तू हो गई ऑक्षन कर देते थे बिना अगर फार्मर पैसा नहीं दिये तो ऑक्षन कर देते बेस देते निरामी कर देते यह सब बेवकूफी चल लए थी इसी वजए से इनकी पटाई भी अठावन की करांति को अंग्रेश क्या बोलते तो ऐसानी कि लड़े हैं यह जो सैनिक थे ना सैनिक से पहले किसान थी बिचारे लेकिन जब इतना ज्यादा इन से करजा लेने लगे तो किसान की किसानी छूड़ गई मालों कोई किसान ने लगान नहीं देपाया तो उसकी जमी गुसा था तो जब एक्च्वल में वो सैनिक वर्दी सैनिक की पहले के मन से तो किसान था ना उसके साथ जो बुरा वरता हुआ है जो उसकी इज्जत आबरू गई थी वह सब गुसा इनका निकलेगा अठाव संतावन की क्रांति में जब यह सारा जो कह रहना जैसा बोगे पाका काटोंगों ने इतने ईतने बुराईय बुई है इतनी इन्होंने यहां पर एकसेसिव जैसे की है इसी का नतीज़ा रहेगा त्रॉशलो कर्दी से नि पाप का घड़ा भर गया अब तो वह तूटे गई तब तो यह हुआ आपका लैंड रिफॉर्म को लेकर इस्ट इंडर कंपनी के लैंड रिफॉर्म को लेकर पूरा यह आपकी पेडिया कॉंप्रेट हो गई है कि अच्छे से पढ़ो इसको कई बार पढ़ो अपने साफ से नोट्स बनाओ कोश्चन देखो कुश्चन तो वैसे मैं कराओंगा आपको भी मिलते हैं जैसे किसी ने भी मुझे एक कुश्चन कल शेयर किया था जमींदर और जागिद्दर में डिफरेंसाइज यूपीएसजी तरह जाएक्ट आप्सेटलमेंट क्या था और यह चाहिए जो शुप्रीम कोड के पावर थे और जो वह गवर्ण जनल के पावर थे उसके बीच पर वार रहा था कि तेरा क्या काम रहें गया और तुम्हारा क्या क्या वावर्ण रहें तुम्हारी लेंड रफॉर्म सिस्टम इंपोस्ट करा तो पर्मेंट इंडिया को रहा था क्या उसे नहीं सिस्टम नहीं हुआ वह तो पेंगोल वर एर्या में चली रहा था ना उसको बंद नहीं नहीं अब अब क्या पूछने चाहते हैं आप माई कौन करें पूछंग तर जैसे र्याट वारी सिस्टम कुल रहे हैं तुछा यह फी डूट रहा ग्यां कि इन्होंने कोई भी सिस्टम को पूरी तरह खतम नहीं कि यहां पर फेल हो रहा था वहां से हटा के कुछ नहीं चेंजर्स कर देंकि रही चाहिए महाल वारी चाहिए पर्मेंट कभी खतम नहीं होंगे कि इसना किसी रूप में वो चलते रहेंगे कि इनको उससे पैसा मिला है वहले कम मिला दो रुपरे के मिल तो रहा है पैसा क्लियर है जी से जुलिंग शेर कर देता हूं यो तुप है coração अरे रहा रही लोग होते थे जो कि आवद के ऊपर वाला जो रीजिन युझा है वह है रही लोग रहा मुस्लिम लोग इन लोगों तकनीक को लड़ाई करने वाली गोरिल्ला मतली जैसे पूट्म के लड़ना और अलग चीज़ से इसे एक शुब्म आप आप कर दो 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 कि आपको मिल जाएगा उनमें 20 सब्सक्राइबर है इसमें और यह सब वीडियो मैंने इसमें चड़ा दिये देख लेना हना सब नहीं चड़े लेकिन फिर भी चड़ते जाएंगे आपको मिलते जाएंगे इसमें तेकर थैंक्यू अबरिवन थैंक्यू सब थैंक्यू